इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं हनुमान प्रसाद बड़जात्या परिवार, जशपुर, रायपुर। राजकुमार सुधा जैन, विनोद संजना जैन, दिलीप सीमा जैन, रासु शीतल, राहुल अदिति, पुष्पा विमल पांड्या इंदौर, स्नेहलता विकास काला जयपुर, ममता सुरेश सेठी कोलकाता, सानू अमित जैन सूरत, पूर्वा हर्ष हितांश पाटनी कोलकाता, सलोनी हर्षवर्धन जैन आगरा, वेदिका यश पाटनी नागपुर, रचित मौलिक जीनांश वांशिक धैर्य वंदित जैन।
प्राप्त करें। इस मंजीत महेंद्रगढ़ पूना से है पीएस आशिकेश। हाँ, प्रदीप जी प्रेमचंद जी से परिवार अहमदाबाद से सभी यहाँ का पूरा सहयोग, तालियां बजाकर अनुमोदना करना चाहिए जैन समाज को। हाँ, बैठ के नमोस्तु कर लें, ऐसा बैठ के, हाँ ऐसा, बहुत बढ़िया। हाँ, इसके पश्चात मैं आमंत्रित कर रहा हूं तारामती वसंत राय जी औरंगाबाद। हाँ, यहां रख दें, यहाँ। जिनवाणी जग मैया जन्म दुख मेट दो। स्फूर्ति जी, रूपश्री जी, निहाल जी बेंगलोर से आपने सांस प्रदान करने का सौभाग्य प्राप्त किया। हाँ, हैदराबाद से मनोज कुमार जी जैन, आपने चंद्रगिरी चातुर्मास कला गुरु जी से यहाँ, यहाँ, यहाँ रख दो ना, गुरु जी से स्पर्श करा लो। हाँ, निवेदन कर लो, हाथ में लेके स्पर्श करा लो ना। तालियां बजाना चाहिए इन इस बार पर। भागेश जी छाबड़ा सपरिवार चरणों में नमन कर आशीर्वाद प्राप्त करने का आप भी आए, सब परिवार आए। हो गया, बोल दिया, नाम बोलो। हाँ, औरंगाबाद से, बहुत बढ़िया, आपका स्वागत है। हाँ, पुण्य सागर महाराज जी, अच्छा, पुण्य सागर महाराज जी के गृहस्थ जीवन के परिजन है, तालियां बजाकर अभिनंदन है, स्वागत है। हाँ, बहुत बढ़िया, बधाई हो। हाँ, कलश लेकर जो आए हैं आशीर्वाद प्राप्त करें, तालियां बजाकर अनुमोदना कर दें। हाँ गुरुवर, हाँ हाँ, अजमेर जैन समाज से आ, मा, सुधीर मामा के परिवार से हैं, गोटेगांव। अच्छा अच्छा, अजमेर जैन समाज से पूरी मैत्री हथकरघा, जहां कल आचार्य भगवान के पढ़
वंदना गुरु चरणों में बारम।
आचार्य भगवान के आशीर्वाद से जो अजमेर में नया हथकरघा प्रारंभ हुआ है, वहां से सब हथकरघा के भैया जिनको नौदा भक्ति पूर्वक प्रगाहन मिला, आपने तीन लाख इक्यावन हजार के माध्यम से सहयोग दिया। तालियां बजाकर अनुमोदना, अर्घ चढ़ा दें, बापूजा बाद में करना है। हाँ, सभी सामूहिक पूजन करने का सौभाग्य प्राप्त होगा। हाँ, और बैठ जाए, सभी बैठ जाएं। आचार्य भगवान के आशीर्वाद से एक 20, 21 और 22 नवंबर को आयोजित होने वाली इस प्रतियोगिता में तीन दिवसीय प्रतियोगिता जो डब्ल्यू डब्ल्यू में हथकरघा केंद्र पर जो चल, चलित हथकरघा केंद्र है उसमें मात्र 25 रुपए में वो पुस्तक उपलब्ध है, उस पर आधारित प्रतियोगिता है, तीन दिवसीय प्रतियोगिता है, आपको आयोजित हो रही है, आपको आमंत्रित किया जाता है। नीरज जी, अंशिका जी जैन, हम सभी आचार्य भगवान की सामूहिक पूजन करने का नमन कर लें। बोलिए संतशिरोमणि आचार्य गुरुवर विद्यासागर जी महामुनि राज की।
हो पालन हारे अनंत गुण धारे, हो पालन हारे अनंत गुण धारे, हो गुरुवर तुमरे बिन हमरा कौन नहीं। विषयों में पड़कर मैंने अपने को भरमाया, इस राग द्वेष की वैतरणी से अब तक पार नहीं पाया। तब विद्या सिंधु के जल कण से भव कालुष धोन
नासनाय जलम निर्पामिति।
क्रोध अनल में जल जल कर अपना सर्वस्व लुटाया है, निज शांत स्वरूप न जान सका, जीवन भर इसे भुलाया है। चंदन सम शीतलता पाने अब शरण आपकी आया हूँ, संसार ताप मिट जाए मेरा चंदन वंदन को लाया।
ओम ह्रीं श्री एक सौ आठ आचार्य विद्यासागर मुनिंद्राय संसार ताप विनाशनाय चंदनम निर्पामिति।
और जगत का भटकाना चरणों में अर्पित अक्षत है, अक्षय पद मुझको मिल जावे।
विद्यासागर मुनिंद्राय अक्षय प्राप्ताय अक्षतान निर्पामिति।
इन विषय भोग की मदिरा पी मैं बना सदा से हेत मन सुमन चढ़ाने आया हूँ। यह मदन विजेता बन न सके, यह भाव हृदय में लाया।
ओम ह्रीं श्री एक सौ आठ आचार्य विद्यासागर मुनिंद्राय कामवाण विध्वंसनाय पुष्पम निर्पामिति।
इस शुदा रोग की निज को नहीं मैंने पहचाना, मैं राग द्वेष में लिप्त रहा, इस हाथ रहा बस पछताना। यह दीप समर्पित है गुरुवर, मेरा तम दूर भगा देना। तुम ज्ञान दीप की बाती से मम अंतर दीप जला देना।
ओम ह्रीं श्री एक सौ आठ आचार्य विद्यासागर मुनिंद्राय महामोहांधकार विनाशनाय दीपम निर्पामिति।
इन अशुभ कर्म रहा अपना नाता, शुभ अशुभ कर्म सब रिपुदल है, मैं इन्हें जलाने आया हूँ, इसलिए आपके चरणों में यह धूप चढ़ाने आया हूँ।
ओम ह्रीं श्री एक सौ आठ आचार्य विद्यासागर मुनिंद्राय अष्टकम दहनाय धूपम निर्पाविति।
भोगों को इतना भोग ही अभ्यस्त रहा, मैं हूँ स्वतंत्र ज्ञाता दृष्टा, मेरा पर से क्या नाता है, कैसे अनर्घ पद पा जाऊं, यह अरुण भावना भाता है। गया गामी।
ओम ह्रीं श्री एक सौ आठ आचार्य विद्यासागर मुनिंद्राय जय।
विश्व में यदि प्रजातांत्रिक देशों में गिनती की जाए तो उसमें सबसे पहले अग्रणी नाम भारत देश का आता है। प्रजातंत्र में सबसे बड़ा राष्ट्र देश कहलाता तो भारत कहलाता है। ये अभी की बात ही नहीं है। वर्तमान शासन नायक भगवान महावीर स्वामी के समय की आपको आज बता रहे हैं कि उनका जन्म कहाँ हुआ था? राजा सिद्धार्थ के यहाँ, वैशाली नगरी। उस समय बहुत सबसे बड़ा गणतंत्र वह राज्य माना जाता था। यहाँ तक कि जो राजा चेटक हैं, मिथिला के आसपास कहीं कह जाते हैं ना, त्रिशला के पिताजी, मतलब महावीर स्वामी के गृह जीवन के नाना जी, वो भी एक विशाल प्रजातंत्र देश के राजा थे। तो इस तरह से भारत देश में प्रजातंत्र आज से नहीं, शुरू से होता आया है। प्रजातंत्र का मतलब होता है आज से नहीं, शुरू से होता आया है। प्रजातंत्र का मतलब होता है कि जिस देश में सरकार है, शासक है, प्रजा के द्वारा प्रजा के हित में निर्धारित किया जाता है, वह प्रजातंत्र प्रजासत्तात्मक राज्य देश कहलाता है। चार प्रकार के आगम में दान बताए गए हैं। औषधि शास्त्र अभय आहारा, औषधि दान, शास्त्र दान, अभय दान और आहार दान, ये चार प्रकार के दान सबने सुना है। ये सब आगम में धर्म की बात बता रहे हैं, लेकिन हम आपको एक बात बताना चाहते हैं जो आचार्य महाराज जी भी हमेशा कहते रहते हैं, ये धर्म की बात है। हम इससे बढ़ के आपको बता रहे हैं, धर्म से ऊपर राष्ट्र देश होता है। ये चार दान हमने आपको बताए हैं, इसका संबंध तो धर्म से है। लेकिन पांचवा दान जो मतदान है, उसका संबंध तो राष्ट्र और देश से है। आज क्योंकि ये आचार्य महाराज जी ने संकेत किया तो सब जानते हैं कि पहले तो राजा सम्राट खारवेल जिसने शिलालेख लिखा हुआ है उदयगिरी चंद्र ख-, खंडागिरी पर उड़ीसा में, उस समय दसवीं पंक्ति में लिखा हुआ है भरत देजा, भरत देरा बसु, ऐसा कुछ इसमें लिखा है, प्राकृत भाषा में लिखा हुआ है, जो आज से ईसा शताब्दी के एक पहले की, एक पहले की बात है, मतलब आज से लगभग इक्कीस सौ वर्ष पहले की बात है, वह शिलालेख उस समय लिखा हुआ है। इस भारत का नाम भारतवर्ष ही शुरू से चला है। बीच में कुछ ऐसा कारण बना कि अन्य विदेशी लोगों का आना हुआ, उसका नाम परिवर्तित करके उन्होंने इंडिया कर दिया। अब किसी भी व्यक्ति का नाम दो, एक ही नाम होता है, किसी भाषा में आप लिखो, लेकिन इस देश का नाम दो दो चल पड़ा। और आपको एक बात बता दें, आचार्य कहते हैं कि इस देश की उन्नति, देश का विकास होगा तो कैसे होगा? जब कुंडली भारत के नाम से बनेगी तभी उसका विकास होगा। इस देश की इस भूमि, पवित्र भूमि की कुंडली भारत की कुंडली के नाम से मिलती है, इंडिया की कुंडली के नाम से नहीं मिलती है। इसलिए आचार्य महाराज जी ने इस नाम दिया था कि यह हमको इस भारत देश को भारत देश ही कहना है। तो उस प्रजातंत्र में सबसे बड़ा कार्य होता है तो मतदान होता है। तो धर्म का संबंध तो चार दान से हो गया, लेकिन दे-, देश का संबंध तो मतदान से होता है। और आज मतदान कई प्रकार के होते हैं, निर्णय कई प्रकार करना पड़ता है, लोकसभा, विधानसभा, राज्यसभा और से जनपद पंचायत होती हैं, नगर पालिका चुनाव आदि होते रहते हैं। तो आचार्य श्री का हमेशा ही कहना है, इसलिए हाईकोर्ट में आचार्य महाराज जी कह रहा है कि मतदान तो सौ प्रतिशत हो। अब जब अभी जब पाँच नवंबर को देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी गुरु के चरणों में यहाँ पर चंद्रगिरी डोंगर में आए थे ना, आपने सुना भी होगा, तब आचार्य महाराज जी ने उनसे कहा कि मतदान सौ प्रतिशत होना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि जी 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 आचार्य श्री, हम भी इसी प्रयास रस में हैं कि प्रत्येक भारतीय वासियों को अपना कर्तव्य का नहीं, अपने अधिकार का नहीं, बल्कि इसको कंपलसरी आवश्यक अनिवार्य कर देना चाहिए, तभी इस देश का उत्थान और अधिक होगा। इसलिए मतदान सौ प्रतिशत हो। और विज्ञापन भी सरकार कह रही ना, पहले मतदान बाद में क्या, पहले मतदान बाद में जलपान, हम सुन-, सुनाते रहते लोग ना, इसलिए हम बता रहे हैं। तो इसको समझना चाहिए। और चूंकि ये भंडारपुर है और यहाँ पर चुनाव हो गया कि चल रहा है, यहाँ का हो चुका है। लेकिन हाँ, लेकिन विधानसभा जो चुनाव चल रहा है ना, तो पूरे छत्तीसगढ़ में, मध्य प्रदेश में, राजस्थान में और भी जिन राज्यों में हो रहा है, आगे होगा भी, लोकसभा का होगा, जो भी चुनाव होंगे आपके लिए, यदि आप इस देश के सच्चे नागरिक बनना चाहते हो, अपने आप को कराना चाहते हो, ये हमारा ये सबका कर्तव्य होता है, ये अधिकार नहीं कर्तव्य होता है, और कर्तव्य हमें अवश्य किया जाता है। किस प्रकार से कर्तव्य पूरा होता है हम आपको बताते हैं कि उस समय जब सभा लगी हुई थी, अयोध्या से लौट करके सभी वापस अयोध्या वापस आ गए थे, श्रीलंका में विजय प्राप्त की थी मर्यादा पुरुषोत्तम राम ने, और साथ में अंगद थे, सुग्रीव थे, पूरी हनुमान जी थे, सभी जितनी जो सदस्य थे वो सभी वापस वहाँ पर आ गए। स्वाभाविक है जब कोई जीत हार होती है उसका विश्लेषण होता है, कौन हारा कौन जीता, कितने मतों से जीता है, ये बाद में चलता रहता है। यही प्रक्रिया वहाँ पर दोहराई जा रही थी। कहाँ पर? अयोध्या में राज दरबार लगा हुआ था, सिंहासन पर श्री रा-, श्री राम विराजमान थे, साथ में सीता, लक्ष्मण और भी जिनके भरत, शत्रुघ्न और हनुमान सभी अपने अपने स्थान पर बैठे हुए थे। अब उस समय चूंकि लंका में विजय प्राप्त कर ली थी, सब प्रसन्न थे, सब में उत्साह था। जैसा कि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि भंडारपुर के जितने नगरवासी हैं, इनके चेहरों पर अलग मुस्कान है, उत्साह है। कल पिछले स्थान पर रुके थे तो उन्होंने अपनी जो दादी थी ना वहाँ की, अब वो राजपूत थी कौन सी, तो उन्होंने अपनी बेटियों को फ़ोन लगाया, एक जबलपुर में थी, एक कोरबा में थी, और उन्होंने कहा बेटी अपने घर भगवान आए हैं, अपने घर भगवान आए हैं, ऐसे अच्छा को देख के कह रही थी, दर्शन कर लो। जैसे आप लोग वीडियो कॉल करवाते हैं ना अपने परिवार वालों को, ऐसे उस घर की दादी माँ अपनी बेटियों के लिए अपनी ससुराल में थी, उनको मोबाइल में दर्शन करा रही थी। सोचो कितनी आशा श्रद्धा की बात है। यही आशा श्रद्धा श्री राम के प्रति सबकी थी, सभी दरबार लगा हुआ था। रामचंद्र जी बड़े प्रसन्न थे। इन कोई जीत प्रसन्नता होती है, इनाम बांटा जाता है, प्रसाद बांटा जाता है। और उन्होंने कहा कि हाँ अब मंत्रिमंडल गठन होने वाला है, अब कौन कौन सा मंत्री बनेगा, किसको कौन सा विभाग मिलेगा, इसका निर्णय करना है। और इस हिसाब से जितने भी बानर वंशी थे और भी जितने भूमि गोचरी थे, उन सबके लिए एक एक पद दे दिया गया। जिसको जो पद चाहिए हो, मंत्रालय होते ना, रक्षा मंत्रालय, गृह मंत्रालय, रेल मंत्रालय, वायुयान मंत्रालय, ऐसे अलग मंत्रालय होते हैं। अब उस मंत्रालय के हिसाब से सभी के लिए एक एक स्थान दे दिया जा, जा रहा था। जब हनुमान का नंबर आया, हनुमान जी का नंबर आया, तो उनसे कहा गया कि सबको एक एक पद दिया जा रहा है, अब आप भी कोई भी एक पद मांग लो, आपको कौन सा पद अच्छा लगता है। जिन पर विशेष कृपा होती है ना, तो उनके लिए मन मांगा, उनके लिए मंत्रालय पद दे दिया जाता है। हनुमान जी से ही कहा गया, हनुमान जी ने कहा ठीक है, लेकिन हम एक नहीं लेंगे, हम दो पद लेंगे। रामचंद्र जी ने कहा भाई सबको एक एक पद दिया जा रहा है, एक एक पोस्ट दी जा रही है, हम आपको कैसे दो दे दें, ये तो संभव ही नहीं है। मेरे साथ में और भी सभी सभासद थे, उन्होंने अपना प्रस्ताव रखा, जग रखा, नहीं हनुमान ने विशेष कार्य किया है और सीता के, सीता को ढूंढने में और से इस युद्ध में विशेष भूमिका निभाई है, इसलिए उनके लिए विशेष रूप से प्रोत्साहन प्रोत्साहन के साथ साथ में विशेष उनके लिए पुरस्कार देना जरूरी होता है। तो रामचंद्र जी ने कहा ठीक है भाई, जब सबकी सहमति है तो इनके लिए एक पद नहीं, इनके लिए ज़्यादा भी दिया सकता है। तब हनुमान जी ने ठीक है, तो रामचंद्र जी का आपके लिए अब एक नहीं दो दो पद आपको प्रदान किए जाएंगे। अब आप कौन कौन से पद चाहिए, आपको कौन कौन से मंत्रालय चाहिए, कौन सा विभाग चाहिए है, आप अपनी डिमांड रख सकते हैं और हम उसको दे देंगे। तब राम, तब हनुमान जी ने कहा भगवान आपका दो पद हैं आपके पास, पद यानी चरण होते हैं, पद यानी पैर यानी चरण होते हैं। हम अपने हृदय में एक पैर रख के एक पद को कैसे रख सकते हैं? आपके, आपके दोनों पद मेरे पूजनीय हैं। हम अपने हृदय में, अपने दिल में प्रभु भगवान राम अपने पद हृदय में आपके दोनों पद रखना चाहते हैं। यही हमारी मांग है, यही हमारा निवेदन है। तो पादो मम हृदय मम हृदय तब पदद्वे लीनम। तो भक्त होता है भगवान से ही कहता है कि हे भगवान, मेरा मस्तक आपके दोनों चरणों में झुक रहा है और आपके चरण रूपी कमल मेरे हृदय में हमेशा विराजमान रहें और तेरा नाम ही लेते लेते इस तन से निकले प्राण। ऐसी भावना भाता रहता है कि जब भी मेरे प्राण निकले भगवान आपका ही नाम लेते ही निकले निकले और हमें और कुछ भी नहीं चाहिए। ऐसे सही भक्त की पहचान यही होती है। हम भगवान के पास तो जान, जाते हैं, गुरु के पास तो आते हैं, लेकिन उनको चाहते कि नहीं चाहते हैं?
हम भगवान को चाहते हैं, गुरु को चाहते हैं, हम वास्तव में चाहते नहीं हैं, हम उनसे चाहते हैं हमको कुछ मिल जाए, मिल जाए। लेकिन हनुमान ऐसे थे, हनुमान जी अपने भगवान राम को चाहते थे, उनसे कुछ भी नहीं चाहते थे। सच्ची भक्ति यही पहचान होती है कि हम प्रभु और गुरु के चरणों में तो जाएं, हम उनको चाहें, उनसे कुछ भी नहीं चाहें। हम उनसे यही बस चाहते हैं कि भगवान आपकी कृपा दृष्टि बनी रहे और मेरी भी उन्नति होती रहे, मेरा विकास होता रहे और मुझे भी इस मोक्ष पथ की प्राप्ति होती रहे। इसलिए हमेशा भावना भाते रहना चाहिए कि हे भगवान, हे गुरु, हमेशा मेरी जगह आपके श्री चरणों में बनी रहे। बोलिए अहिंसा परमो धर्म की, बोधि समाधि परिणाम शुद्धि, सात्मोपलब्धि शिव सौख्य सिद्धि, चिंतामणिम चिंतित वस्तुदाने त्वां वंदमानस्य ममास्तु देवी।